All India personal law board ने एक बार फिर समान नागरिक संहिता पर सवाल खड़े किए हैं। हाल ही में लखनऊ में हुई बैठक में समान नागरिक संहिता के खिलाफ all India Muslim personal law board ने प्रस्ताव पास किया है, जिसके बाद मुस्लिम धर्मगुरु और मुखर हो गए हैं।
हमारा मुल्क जैसा कि आप जानते हैं, सब जानते हैं कि यहाँ एक एक ऐसा चमन है कि जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के फूल मुख्तलिफ़ रंग के फूल यहाँ खिलते हैं। तो अब ज़ाहिर है कि आप ये कहें कि सब एक से फूल खिले एक चमन के अंदर और कोई दूसरा रंग आने ना पाए तो इससे तो चमन जो है वो तबाह बर्बाद हो जाएगा। इसलिए मैं समझता हूँ कि अगर यकसा सिविल कोड की बात हुई तो उससे हमारे मुल्क को बड़ा नुकसान पहुँचेगा, हमारे मुल्क के इत्तेहाद को नुकसान पहुँचेगा, हमारे जो कल्चर है उसको नुकसान पहुँचेगा।
मेरठ के एक और धर्मगुरु ने भी समान नागरिक संहिता के खिलाफ राय ज़ाहिर की है। मुस्लिम धर्मगुरु कारी शफीक का कहना है कि सरकार का काम जनता पर कानून थोपना नहीं है।
यकसा सिविल कोड हमारे मुल्क के लिए किसी भी तरह से कहीं गुंजाइश नहीं है इसके अंदर, इसलिए कि कानून ने जो हमें मजहबी आज़ादी दी है तो हिंदुस्तान में बसने वाले तमाम तबकों को सबसे पहली बात ये कि इससे, इस कानून के बनाने से जो हमारा दस्तूर है उसके खिलाफ वर्जी होती है। इस मुल्क में हर एक आदमी को अपनी मजहबी आज़ादी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का हमें हक दिया गया है, तो इसलिए हम इससे पूरी तरह से हम इसका विरोध करते हैं और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की पास करदा तजावीज़ की हिमायत करते हैं।
मेरठ के मुस्लिम धर्मगुरुओं की समान नागरिक संहिता पर प्रतिक्रिया ऐसे वक्त में आई है जब सोमवार को ही बाबरी के पक्षकार रहे इकबाल अंसारी ने समान नागरिक संहिता का खुलकर समर्थन किया।
सवाल हमारे यहाँ अयोध्या का है और हमारे पूरे देश का है कि हमारे देश में अगर सिक्का एक है तो कानून भी है एक होना चाहिए। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सारे जात और सारे धर्म के लोग जो है पूरे देश में बसे हुए हैं। तो हम ये चाहते हैं कि हमारे जो है अयोध्या के साधुओं की मांग है कि जो है सरकार जो है जो भी नियम कानून लाए वो सबके लिए बराबर हो। सामान जो है कानून होना चाहिए, सबके लिए बराबर होना चाहिए।
मुस्लिम समाज में ही समान नागरिक संहिता पर राय बढ़ गई है। सोमवार को इकबाल अंसारी ने ucc का समर्थन किया तो अगले ही दिन मेरठ के धर्मगुरुओं ने मोर्चा खोल दिया।